हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। PERMANENT GOVT JOB की vacancy का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। प्राइमरी स्कूल टीचर की vacancy आई है, परीक्षा नहीं होगी। salary 45000 से अधिक आप लोगों को यहाँ मिलने वाली है। बिल्कुल प्योरली जो है PERMANENT GOVT JOB है ये। सभी राज्यों के कैंडिडेट बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं शिक्षा निदेशालय की तरफ से जो vacancy जारी हुई है। नोटिफिकेशन जो कि ग्यारह पेजेस की पीडीएफ फाइल है और पोस्ट का नाम है primary school teacher. Total number of vacancy की अगर हम बात करें तो यहाँ पर 400 से अधिक vacancy है, 413 पदों पर vacancy आई है, जिसमें 170 अनरिजर्व कैटेगरी की है सीट, ओबीसी की 180 है, ईडब्ल्यूएस की 41 है और एसटी कैटेगरी की है 22। नेक्स्ट पे लेवल, सैलरी आपकी रहेगी लेवल 6 के अकॉर्डिंग 50,000 तक जो है सैलरी आप लोगों की स्टार्टिंग में रहने वाली है, क्योंकि बेसिक पे ही जो है 35,000 से अधिक है और इसमें जो है सरकार की तरफ से जो अन्य भत्ते होते हैं अगर उनको शामिल कर लिया जाए तो आपकी स्टार्टिंग की जो सैलरी रहेगी 50,000 तक बनने वाली है। यहाँ पर तीन मीडियम जो है अलग-अलग मीडियम दिए हुए हैं प्राइमरी स्कूल टीचर के लिए, जिसमें हिंदी मीडियम वाले कैंडिडेट हिंदी मीडियम में फॉर्म अप्लाई करेंगे, इंग्लिश मीडियम के कैंडिडेट इंग्लिश मीडियम के लिए अप्लाई करेंगे और बंगाली मीडियम, तीन मीडियम है। नंबर ऑफ vacancy भी जिनमें अलग-अलग है। हिंदी मीडियम वालों के लिए 150 यहाँ पर वैकेंसीज हैं प्राइमरी स्कूल टीचर के लिए, 189 vacancy इंग्लिश मीडियम के कैंडिडेट के लिए है और 74 जो है बंगाली मीडियम के कैंडिडेट के लिए है। ठीक है, तो यहाँ पर कुल जो है वो 413 पदों पर vacancy है और ये बिल्कुल परमानेंट सरकारी नौकरी है। उसके बाद जो है एज लिमिट की अगर हम बात करें तो एज लिमिट यहाँ पर जो है मैक्सिमम अधिकतम जो है वो 40 वर्ष है। अपर एज लिमिट में जो छूट है वो यहाँ पर दी गई है, एससी कैटेगरी की नहीं है, एसटी कैटेगरी की है 5 ईयर, ओबीसी की 3 ईयर, पीडब्ल्यूडी की अनरिजर्व कैटेगरी के 10 साल की, ओबीसी तीन साल, सॉरी 13 साल की और एसटी 15 साल की। ठीक है, तो आपको ध्यान में रखना है कि पीडब्ल्यूडी की जो है अलग-अलग कैटेगरी वाइज जो है यहाँ पर अपर एज लिमिट में छूट दी गई है। vacancy कहाँ से जारी की गई है तो आपको बता दूँ कि पहले भी यहाँ से vacancy आई है टीजीटी की। अभी जो है ये प्राइमरी टीचर्स की vacancy है। अंडमान एंड निकोबार एडमिनिस्ट्रेशन शिक्षा निदेशालय डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से vacancy जारी की गई है। एग्जाम बिल्कुल नहीं होगा, मेरिट के बेस पर ही सिलेक्शन रहेगा। आपके जो मार्क्स रहेंगे टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन में, उसके आधार पर जो है मेरिट निकलेगी। आप लोगों को बता देती हूँ कि मार्क्स जो है कैसे जोड़े जाएँगे यहाँ पर। जैसे कि सिलेक्शन प्रोसीजर की अगर हम बात करें तो यहाँ पर प्राइमरी स्कूल टीचर के लिए अगर कोई कैंडिडेट आ, कोई भी कैंडिडेट है तो उसके जो है टेंथ में अच्छे मार्क्स हैं, ट्वेल्थ में अच्छे हैं, और यहाँ पर दो साल का डीएलएड, जेबीटी, चार साल का बीएलएड और दो साल का डीएलएड स्पेशल एजुकेशन में ये सभी अप्लाई कर सकते हैं। बीएड वाले बिल्कुल अप्लाई नहीं कर पाएंगे। यहाँ प्राइमरी स्कूल टीचर की vacancy है ये। टीजीटी की जो vacancy आई थी वो आप लोगों को वीडियो के माध्यम से बताई गई थी, अभी दोबारा से मैं आप लोगों को बता दूंगी। ग्रेजुएशन में आपके कितने मार्क्स हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन में कितने हैं, अगर अनुभव है, ठीक है, और सी टेट paper वन, तो कुल जो है वो हंड्रेड मार्क्स से जो है आप लोगों का यहाँ पर निकाला जाएगा। अब ऐसे कैंडिडेट जो कि प्राइमरी टीचर्स के लिए जो है अप्लाई कर रहे हैं, लेकिन जिन्होंने ग्रेजुएशन भी कर रखा है, पोस्ट ग्रेजुएशन भी कर रखा है, तो ऐसे कैंडिडेट को जो है यहाँ पर काफ़ी फायदा मिलने वाला है। अब देख लेते हैं qualification, educational and other qualification की अगर हम बात करें तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन हैं, एक एक करके जो है इन्हें हम देखेंगे। Senior secondary certificate examination twelfth fifty percent marks के साथ में और two year diploma in elementary education. अगर ये नहीं है तो दूसरा देखें सीनियर स्कूल सर्टिफिकेट एग्जामिनेशन यानी ट्वेल्थ पास 45 परसेंट मार्क्स के साथ में और दो साल का डिप्लोमा एलिमेंट्री एजुकेशन में in accordance with the NCTE regulation 2002। Next देखिए ऑप्शन ट्वेल्थ 50 परसेंट मार्क्स के साथ में और बीएल एड वाले भी जो है अप्लाई कर सकते हैं। ट्वेल्थ 50 परसेंट मार्क्स के साथ में स्पेशल एजुकेशन में अगर आपने किया है दो साल का डिप्लोमा एजुकेशन में तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट ग्रेजुएशन के साथ में दो साल का डिप्लोमा किया है एलिमेंट्री एजुकेशन में तो भी अप्लाई कर सकते हैं। तो ये कई ऑप्शन थे, बीएड वाले बिल्कुल भी अप्लाई नहीं कर पाएंगे, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट जो है यहाँ पर लिखा है कि कैंडिडेट जो है जिन्होंने Hindi language as a subject subject के रूप में जो है क्लास एट्थ में पढ़ी होनी चाहिए, लगभग सभी ने ही पढ़ी होती है। दूसरा जो है कैंडिडेट जो है हिंदी या इंग्लिश या बंगाली या तमिल या तेलुगु एक सब्जेक्ट जो है जो कि टेंथ लेवल पर आपने पढ़ा हो, ठीक है। तो अभी हिंदी आ, हिंदी और इंग्लिश जो है वो लगभग सभी नहीं पढ़े होते हैं। उसके बाद फोर्थ नंबर पर इन्होंने लिखा है pass in paper one of CTET central teacher eligibility test जो है आप लोगों का क्वालिफाई होना चाहिए। सिलेक्शन प्रोसीजर जो है मैंने आप लोगों को बता दिया। अभी अप्लाई करने का जो यहाँ पर तरीका है वो बिल्कुल बताया जा रहा है। मेन वेबसाइट का link ये है, सबसे पहले आप लोगों को मेन वेबसाइट पर आना होगा और एप्लीकेशन ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं, 15 फरवरी 2024 से स्टार्ट है, ठीक है, और 6 मार्च 2024 तक चलेंगे। सबसे पहले जो है फीस नहीं है कोई भी, कोई भी फीस नहीं लग रही है यहाँ पर।
पूरा जो है नोटिफिकेशन चेक कर लिया गया है, कोई भी जो है फीस नहीं लग रही है। सबसे पहले मेन वेबसाइट पर आना है, teacher recruitment portal education department Andaman and Nicobar administration. यहाँ पर आप लोगों को अनाउंसमेंट सेक्शन दिखेगा, व्यू लेटेस्ट रिक्रूटमेंट नोटिस दिखेंगे, किसी पर भी जो है आप क्लिक कर लेंगे। उसके बाद जो है यहाँ पर ये देखिए ऊपर दिया गया है टीजीटी के जो टीचर्स का जो पहले मैंने आप लोगों को बता ही दिया था दिसंबर में जब vacancy आउट हुई थी। अभी जो है online application for the post of primary school teacher, तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन और last date ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन ये दोनों यहाँ पर बताई गई है 15 फरवरी से लेकर 6 मार्च तक। ठीक है, नोटिफिकेशन के लिए आपको रिक्रूटमेंट नोटिस इस पर क्लिक करना होगा और अप्लाई करने के लिए क्लिक टू रजिस्टर, यहाँ से आपका स्टार्ट हो जाएगा प्रोसेस अप्लाई करने का। ठीक है, तो जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं यहाँ पर अगर आ, मेरी पर्सनल राय अगर मैं दूं तो यहाँ पर अगर कोई गर्ल्स जो है वो बिल्कुल भी अप्लाई ना करे, क्योंकि अंडमान निकोबार काफ़ी दूर रहता है, बहुत सारी vacancy अलग अलग राज्यों की निकल ही रही हैं, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा नज़दीकी जो स्टेट है वहाँ पर अगर अप्लाई करते हैं तो आप लोगों के लिए ज़्यादा सही रहेगा। यहाँ पर ऐसे कैंडिडेट जो कि बैचलर हैं और जा सकते हैं तो बिल्कुल अप्लाई करें, क्योंकि एग्ज़ाम नहीं है, interview नहीं है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट vacancy के साथ। चैनल पर बने रहिए। पहली बार अगर चैनल से जुड़े हैं तो सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर किया करें, ताकि बहुत सारे कैंडिडेट जिनको नहीं पता लगता है vacancy के बारे में तो उनको भी मालूम हो सके last date निकलने से पहले। Thank you.